हेलो फ्रेंड्स, तो welcome back to my YouTube channel. Friends आज मैं आप लोगों के लिए हाजिर हुआ हूँ 9 मई यानी कल के लिए तीन Intraday Stocks लेकर, जिनके हम लोग लेवल्स की बात करेंगे। फ्रेंड्स पहला स्टॉक है सिप्ला। सिप्ला में बाई साइड के लेवल्स फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर दिए हैं और शॉर्ट सेल साइड के लेवल्स यहाँ पर आप लोगों के सामने प्रस्तुत हैं। और Analysis दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर ये एक स्टॉक है एक दो तीन, पिछले तीन दिन से अपने छोटे से रेंज बाउंड के अंदर यहाँ पे ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। तो फ्रेंड नेक्स्ट स्टॉक की तरफ चलने से पहले हम इसका थोड़ा टेक्निकली चार्ट पे लेके मैं आपको चलना चाहूँगा और आगे बढ़ने के पहले मैं आप लोगों को थोड़ा सा आज जो स्टॉक दिए थे उनकी परफॉर्मेंस रिव्यू दिखाना चाहूँगा और साथ ही निफ्टी की हम लोग चाल को समझते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं हम निफ्टी की चाल को। आज फ्रेंड्स मैं निफ्टी के लिए यहाँ पर आप लोगों को ट्रेंगल असेंड डिसेंडिंग ट्रेंगल बनता हुआ दिखा था दोस्तों, और हमने कहा था कि इसका ब्रेकआउट होता है तो हम लोग बाई की साइड की तरफ लेकर चलेंगे। तो फ्रेंड्स मुझे यहाँ पे साढ़े चार हज़ार रुपये छपे मेरे, क्लियर कट बताता हूँ, स्क्रीनशॉट भी मैं ले सकता था लेकिन टाइम नहीं था मेरे पास फिलहाल कि मैं स्क्रीनशॉट लूँ। तो यहाँ पे साढ़े चार हज़ार रुपये मेरा आराम से सुबह सुबह इस मोमेंट पे फ्रेंड्स मेरा छप गया, निकल गया था। यहाँ पे जब नीचे जाता हुआ दिखा तो यहाँ मैंने प्रॉफिट बुकिंग कर लिया। बैक टू बैक जब यहाँ पे फ्रेंड्स अंदर खुला, जैसा मैं बताता हूँ दोस्तों कंडीशन यही होनी चाहिए, सभी में यही कंडीशन है दोस्तों मेरे, जितनी भी एक ही एक ही कंडीशन होती है स्ट्रेटेजी में, market should be open inside the triangle. तो यहाँ कहीं ओपन खुला मार्केट, जैसे ही ब्रेकआउट हुआ मैंने यहाँ पे कॉल बाई कर लिया था और उसके बाद बैक टू बैक यहाँ पे अच्छा खासा उसने हमको मूवमेंट दिखाया। तो फ्रेंड चलिए अब कल की कल की क्या हमारी रणनीति रहने वाली निफ्टी के साथ। तो फ्रेंड जैसा मैंने बताया फ्रेंड्स मैं डेली निफ्टी पर ट्रेड नहीं लेता हूँ। जिस दिन मुझे एकदम स्ट्रांग मेरी स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग जब मार्केट चलता है तो ही मैं एंट्री लेता हूँ। जैसा कि मैंने कहा था भाई मार्केट अगर अंदर खुलेगा तो ही एंट्री लेंगे, नहीं तो भाई नहीं लेंगे। तो कल और अगर यहाँ खुल के नीचे जाता तो भी फ्रेंड्स मुझे पुट बाई करने की अपॉर्चुनिटी दिख रही थी। चलिए फ्रेंड अब क्या होता है यहाँ पर पुट बाई की तो चलो भाई बहुत दूर हो गई। क्यों दूर हो गई? अगर मैं इस लाइन को एक्सटेंड करता हूँ यहाँ पर, ठीक है, तो फ्रेंड्स कितना दूर खड़ा है यहाँ से ये, तो फ्रेंड एक डेढ़ परसेंट है। तो इसको मैं अब हटाता हूँ दोस्तों, कोई मतलब की नहीं है ट्रेंड लाइन हमारे, ये ऑलरेडी इसका हमने सारा जूस निकाल लिया है, ये भी कोई मतलब की नहीं फ्रेंड्स। अब मैं सिर्फ एक ही ट्रेंड लाइन फ्रेंड्स मुझे फिलहाल यहाँ पे दिख रही है, बस इतना ही है दोस्तों। हम लोगों को बस यही ट्रेंड लाइन को फॉलो करना है, कंडीशन को फॉलो करना तो हम ट्रेड करेंगे दोस्तों, नहीं तो नहीं करेंगे। कंडीशन सिर्फ इतना ही है, market should be open below this trend line. Open होने के बाद इसका ब्रेकआउट देता है तो हम यहाँ पे कॉल सी बाई करके चलेंगे, नहीं तो नहीं, नो ट्रेड। चलिए फ्रेंड अब बात करते हैं नेक्स्ट स्टॉक की। आ, सिप्ला लेकर आया था दोस्तों मैं आप लोगों के लिए। यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने एक दो दो दिन की Analysis ली थी दोस्तों। दो दिन के Analysis के बाद मैंने कहा था अगर ये market should be open inside this blue line, तो यस पहली कंडीशन फुलफिल हुई, yes market open inside the blue line, yes. अब क्या हो भाई, इसका ब्रेकडाउन देता तो हम यहाँ पे शॉर्ट सेल साइड जाते, ब्रेकआउट देता तो बाई साइड जाते, लेकिन दोनों में से ना शॉर्ट सेल दिया ना ब्रेकआउट दिया, दोनों नहीं हुआ, तो हम यहाँ पे इसको इस पे नो ट्रेड, ठीक है। Next Coal India, Coal India friends मैंने बताया मेरी condition, market should be open inside the triangle, symmetrical triangle, नीचे अंदर ओपन नहीं हुआ, यहाँ कहीं ओपन हुआ, सो इसमें भी नो ट्रेड। इन्फी देख लेते भाई, इन्फी में क्या हुआ। इन्फी भी बोला फ्रेंड्स मैंने market should be open inside, पहली कंडीशन यस फुलफिल हुई, दूसरी इसका ब्रेकआउट होता तो बाई साइड, ब्रेकडाउन देता तो शॉर्ट सेल साइड, दोनों नहीं हुआ, इसको हम नो ट्रेड। अब फ्रेंड्स कल जो मैं लेकर आया, एक और लाया था दोस्तों, मैं जनरली वीकेंड को एक वो देता हूँ स्विंग ट्रेड का स्टॉक, तो वही सेम सेम कंडीशन दोस्तों, मैं हर जगह सेम ही कंडीशन की बात करता हूँ। Market should be open inside the triangle, पहली condition yes market open inside the triangle, दूसरी कंडीशन ब्रेकआउट, यस ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट होके यहाँ पे हमने एंट्री ली और आराम से फ्रेंड्स अभी इसमें एक पॉइंट एट परसेंट के आसपास का मूवमेंट दे के रखा है दोस्तों। अब हम इसको वन वीक के लिए होल्ड करने के लिए रेडी है, इसको आराम से हम लोग आज ही उसने पॉइंट सेवन एट परसेंट का मूवमेंट देख दे दिया है और अब ये इसको हम लोग आराम से दो तीन दिन होल्ड करेंगे, मॉनिटर करेंगे। कितना टारगेट, टारगेट बता देता हूँ दोस्तों, टारगेट क्या रहने वाला है इसमें, जितनी बड़ी इसकी वेट थे दो परसेंट, तो दो परसेंट हम इसमें एक्सपेक्टेशन करके चल सकते हैं। और फ्रेंड यहाँ पर देख सकते हैं जैसा कि आप लोगों को यहाँ पर फ्रेंड्स ये अलर्ट लगा के रखा है दोस्तों, तो जब भी इनका अलर्ट आता है तो आप देख सकते हैं भाई यहाँ पर Telegram पे फ्रेंड्स हम लोगों को यहाँ पे इस तरह का अलर्ट दिख जाता है कि भाई बारह बज के दस मिनट पे आप देख सकते हैं एच सी एल ने क्रॉस ट्रेंड लाइन, निफ्टी ने सुबह सुबह नौ बज के आठ मिनट पे बता दिया था कि भाई क्रॉसिंग ट्रेंड लाइन, इसने बता दिया इस सिलसिले में क्रॉसिंग ट्रेंड लाइन बारह बज के दस मिनट पे, तो क्या बारह बज के दस मिनट पे ही हुआ था क्या भाई ब्रेकआउट, एक बार देख लेते। तो फ्रेंड Telegram ज्वाइन करके रखो दोस्तों, उस पर आप लोगों को इसके अलर्ट आ जाते हैं। यस बारह बज के दस मिनट, देखिए दोस्तों बिल्कुल बारह बज के पाँच मिनट है, ये है बारह बज के दस मिनट की कैंडल। तो इस मोमेंट पर फ्रेंड हम लोगों को Telegram पे भी अलर्ट आ गया दोस्तों। मैं इसलिए मॉनिटर नहीं करता मैनुअली क्योंकि ये जो शॉर्ट टर्म्स के होते हैं ये दो दिन तीन दिन भी ले सकते हैं एक्टिवेट होने में, तो हम कंटिन्यू कब कैसे मॉनिटर करेंगे, जब भी इसका ब्रेकआउट होगा आपको Telegram पे अलर्ट आ जाएगा, तो आप लोग उसको ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स अब बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट स्टॉक की। सिप्ला का हो गया दोस्तों, सिप्ला हम लोग कैरी कैरी फॉरवर्ड करके चल रहे हैं। दूसरा स्टॉक इन्फी, इन्फी पे देख सकते हैं एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन। तो इन्फी दोस्तों मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ क्या इसमें हम लोगों की Analysis होने वाली है। तो फ्रेंड इन्फी में आप देख सकते हैं जो कल दिया था मैं उसी को कैरी फॉरवर्ड कर रहा हूँ।
क्योंकि यहाँ पर ये जो है फिर से सेम कंडीशन दोस्तों। और फिर एक चीज़ ध्यान रखना, जितना लेट एक्टिवेट होते हो उतना बड़ा मूवमेंट देने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है स्टॉक्स में, क्योंकि ये अपने रेंज बाउंड के अंदर ज़्यादा समय से ट्रेड कर रहा है, ज़्यादा बायर ज़्यादा सेलर्स इन ट्रेंड लाइन पर आते रहते हैं, तो यहाँ से बार बार उनको रिजेक्शन मिल रहा है। यहाँ पे आया, यहाँ से रिजेक्शन मिला, फिर गया, फिर यहाँ पे रिजेक्शन मिलता है। तो फ्रेंड अब यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, इस लाइन को मैं बढ़ा देता हूँ। Market should be open inside this, okay. Breakout दिया तो बाई साइड, ब्रेकडाउन दिया तो शॉर्ट सेल साइड, उसके लेवल आप लोगों के सामने प्रस्तुत है दोस्तों। ये बाई साइड के लेवल हैं और ये शॉर्ट सेल साइड के लेवल्स हैं। चलिए फिर नेक्स्ट स्टॉक की बात करते हैं, वोल्टास। वोल्टास दोस्तों मैं आप लोग के लिए लेकर आया हूँ। इसमें एक सिमेट्रिकल ट्रेंगल, बहुत दिनों बाद दोस्तों, जनरली असेंडिंग डिसेंडिंग ट्रेंगल मिल रहे थे, लेकिन बहुत दिनों बाद मुझे एक सिमेट्रिकल ट्रेंगल मिला है। सिमेट्रिकल ट्रेंगल मिलता है तो फिर दोनों तरफ फिफ्टी फिफ्टी परसेंट प्रोबेबिलिटी होती है कि ये किस तरफ मूव करेगा, इस तरफ मूव करेगा तो भी अच्छा खासा मूवमेंट निकाल के देगा, इस तरफ मूव करेगा तो भी अच्छा खासा मूवमेंट निकाल कर देगा। Market should be open inside this symmetrical, inside this triangle, ठीक है, इसके अंदर ओपन होना है। ब्रेकआउट देगा तो बाई साइड, ब्रेकडाउन देगा तो शॉर्ट सेल साइड, उसके लेवल आप लोग के सामने यहाँ पे प्रस्तुत हैं। ये बाई साइड के लेवल हैं दोस्तों और ये शॉर्ट सेल साइड के लेवल्स हैं। और ये रहा friends H C L technology, जैसा मैंने आपको बताया फ्रेंड्स, उसने यहाँ पे ब्रेकआउट दिया बारह बज के दस मिनट पे और ऑन द स्पॉट आप लोगों को उसका Telegram पे अलर्ट आ गया, उसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे दिए ताकि आपको ऑटो अलर्ट मिल जाए, बार बार मॉनिटर करने की जरूरत नहीं पड़े। निफ्टी फ्रेंड्स मैंने दिया था आप लोगों को यहाँ पे, उसका भी Telegram पे मैंने आपको बताया था, लिंक ज्वाइन कर सकते हो। तो यहाँ से उसने यहाँ पे ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट देके चार से पाँच हज़ार रुपये अच्छा खासा छापने का मौका दिया है दोस्तों। आ, तो इतना ही था दोस्तों आज के वीडियो में। आप लोगों को अच्छा लगे आ, तो लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और सब्सक्राइब करके रखिए। थैंक्स दोस्तों, thanks for watching, bye bye.